याँ तो हरहर महादेव सबको मैं मोहिद ब्राह्मन रुद्रा फ्रॉम मुत्रा घंड व कृस्ट वह आशा करता हूं कुछ सुनाने आये था तो सुना कि तो स्टार्टिंग रूँगा महादेव से हमेशा की तरह हर दर्द हर जख्म हमारे हर दर्द की दवा है यह समझ दो हमे किसे बच्पन के अपने सुनाया करती थी हमें तो हो जाती मोहबत शायरी सुनाने वाली लड़की से भी यार वो तो फिर हमें कजली सुनाया करती थी बहुत बहुत शुक्रिया तो ये एक और ख्याल सुने कि कि तुम्हारी यदा भी कमाल करती है कभी करती है गुस्ताखी कभी सवाल करती है कि तुम्हारी यदा भी गुस्ताखी करती है कभी करती है गुस्ताखी कभी सवाल करती है कभी होती है खुश मेरे दूर जाने से कभी दूर जाने से मेरे मलाल करती है बाद बाद शुकना की देखना एक और की कुशनुमा सा एक मनजर होता अगर मेरे नशीब में कोई नदी, कोई दरिया, कोई समंदर होता कि कुशनुमा सा एक मनजर होता अगर मेरे नसीब में कोई नदी, कोई दरिया, कोई समंदर होता जिसको तुम मिली हो बिना मांगे खुदा से यार कास उस लड़की के जैसे मेरा उकदर होता बहुत बहुत शुक्रिया कि तो ये सुना कि मुझे में चुपे कई राज है मेरा कल ऐसा नहीं होगा जैसा आज है कि मुझे में चुपे कई राज है मेरा कल ऐसा नहीं होगा जैसा आज है और घंटा वरगनी पड़ता आस्तीन में पल रहे साँपों से दोस साथ जो खड़े हैं सबके सब बाज हैं कि तुम्हारी खातिर मरने का इरादा कर लिया था इश्क तुमसे जरूस से ज़ादा कर लिया था वो जो मेरा सहर छोड़ गया किसी गैर की खातिर उसके खातिर मैंने सहर से वगावत कर लिया था न जाने तुमसे कैसी सिकायत यार नजाने कैसी उनकी सिखायत यार खुदा खुद से न कर पाए खुद की हिफाज़त यार वो जो मेरा सहर शोड़ गया किसी और की खातिर हमने की थी वगावत सहर से उनकी खातिर तो बहुत बहुत शुक्री आगे दिखना कि हर बार तूटते हैं तुम, हर बार तोड़ते थे तुम, लो इस बार हमने तोड़ दिया, खुश रहना, तुम अब दुआ है, यही बस मेरी, लो आज से हमने आपका शहर छोड़ दिया, तो शुनना कि लड़कों की लाइप पर लिखाता है मैंने भी, तो थोड़ा सा, डीपली लिखाता हूँ, मेरे को कुछ नहीं जीए, तो बस आप ध्यान से सुनना बस, कि बाते अब तुम से चुपानी पड़ती है, कहना चाहता हूँ, बहुत कुछ, मगर बाते दिल में दबानी पड़ती है, कभी मिल जाती थी, बिन मांगे चाह भी बिस्तर पर, आज देखो ना मा, रोटी भी खुद बनानी पड़ती है, आज देखो ना मा, रोटी भी खुद बनानी पड़ती है, कि कभी मिल जाती थी, बिन मांगे चाह भी बिस्तर पर, आज देखो ना मा रोटी भी खुद बनानी पड़ती है देखो ना मा कितना जादा मजबूर हो गया हूँ मै तुम लोगों के लिए ही तुमसे दूर हो गया हूँ मै तुम लोगों के लिए ही तुमसे दूर हो गया हूँ मै याद आता है पापा आपका हर बार पिटने से वचाना याद आता है हर बार मेरी गलती पर गोत में उठाना देखो मा तुम तो थी इस दुनिया से अंजान नहीं खैती रहती थी लड़की होना मुश्किल है बहुत खभी ये नहीं बताया लड़का होना भी आसान नहीं और खुछ सिकायते पापा आपसे भी हैं आप जो बिन बात के मुस्कराया करते थे आप भी दर्द को चुबाया करते थे दर्द में रहकर आपने सिकाया मर्द को दर्द नहीं होता आखिर पापा क्यों मर्द नहीं रोता और चोट लगती है मुझे दर्द भी होता है हाफ गलत थे पापा मर्द भी रोता है बहुत बशुक्रियाद अर्द भी होता है अर्द येष्ल इंnder झाल झाल